विदेशी जमीन पर फिर घूंजेंगे मोदी मोदी के नारे स्वीडन में हो रहा है पियम मोदी का इंतजार पाच दिनों की यात्रा पर विदेश जा रहे पियम मोदी की स्वीडन के लिए रवानगी हो चुकी है सबसे पहले वे स्वीडन की राजधानी स्टॉक होम पहुँचे है यहाँ वे स्वीडन की प्रधान मंत्री स्टेफान लोफवेन और नरेश कार्ल सोलवे गुस्ताफ से मुलाकात करेंगे दोनों देशों के बीच व्यापार, निवेश, नवोनमेश, विज्ञान, एवं प्रोध्योगी की, स्मार्ट सिटी और आपसी रिष्टों को मजबूती प्रदान करने के पहलों पर बातचीत होगी स्वच उर्जा के मामले में स्वीडन को महारत आसिल है और इस महारत का फायदा प्यम मोडी भारत के लिए लेना चाहते हैं वहीं भारत के まak-in India अभियान पर स्वीडन की नजर है सुीडन कई बार प्यम मोडी के इस अभियान की तारीफ कर चुका है यही वजय है कि भारत में 160 से ज्यादा स्वीडिश कंपनियां काम कर रही है। In terms of promoting India's growth story, not only India's growth story which has great opportunities, vast opportunities for Swedish business and industry but also for a sustainable world order. PM Modi, Sweden में व्यापारिक समुदाय से भी चर्चा करेंगे और यहां होने वाले नौडिक शिखर सम्मेलन में इस्सा लेंगे। Sweden में PM Modi, भारतिय समुदाय के लोगों को संबोधित भी करेंगे।